स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का आपके अपने YouTube channel path IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों जय जोहार है सबे जन ला। हमन छत्तीसगढ़ के जनजाति के ऊपर चर्चा करत रहे और जनजाति क्लास, जनजाति की जो क्लास हो रही है मित्रों, आप सभी को बहुत अच्छे से पसंद आ रही है, ऐसा मुझे लग रहा है आपकी प्रतिक्रिया देखकर, ठीक है। <clears throat> तो उसी क्रम को आगे बढ़ाएंगे। छत्तीसगढ़ की पांच विशेष पिछड़ी जनजाति को हम लोग देख रहे थे और उसमें से अबूझमाड़िया, बैगा, पहाड़ी कोरवा को कर लिया था। आज हम कमार, जो विशेष पिछड़ी जनजाति है, कमार के संबंध में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो कमार का जो है स्तर बाय स्तर हम लोग निवास, उसकी उत्पत्ति, रहन सहन कैसा था, ये सारी चीज़ें एक साथ हम देखते जाएंगे। और ये मैं दावा करता हूँ कि आप वीडियो को एक से दो बार देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्रमबद्ध तरीके से याद रहेंगी। चलिए, तो आज हम लोग जो देखेंगे वो है कमार जनजाति। कमार, अब देखिए कमार जनजाति के संबंध में हम लोग वैसे ही क्रमबद्ध देखेंगे। पहला हम बात करेंगे इसके निवास स्थान का, ठीक है। निवास स्थान या कह लें सकेंद्रण, निवास या सकेंद्रण। अगर छत्तीसगढ़ में बात करें तो कमार जनजाति कहाँ निवास करती है, तो थोड़ा सा मैप के माध्यम से बता दूं ताकि आपको ये पूरी तरह से दिमाग में बैठ जाए। ये है हमारा प्यारा सा छोटा सा छत्तीसगढ़, ठीक है। सिर्फ रफ मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ। और यहाँ से हम बलौदा बाजार देखते हैं और यहीं से रायपुर और यहीं से है ये धमतरी और ये है गरियाबंद महासमुंद। तो जिसका ज़रूरत है मित्र उसी को ही मैं बना दिया हूँ, बाकी से हमको लेना देना नहीं है। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो ये है आपका धमतरी, धमतरी, और ये है आपका गरियाबंद, गरियाबंद, ठीक है। धमतरी और गरियाबंद, और इनका जो संकेंद्रण है इन दोनों जिलों में है, ठीक है। एक है धमतरी में और एक है गरियाबंद में कमार जनजाति मुख्यतः जो है वो निवास करती है। अगर गरियाबंद की बात करें तो गरियाबंद का, गरियाबंद के मैनपुर, छुरा के जो क्षेत्र है वहाँ पर, और हम लोग धमतरी में नगरी सिहावा वाले क्षेत्र में इनका मुख्य रूप से संकेंद्रण देखने को मिलता है, ठीक है। और आपके बुक में दिया हुआ है कि ये Raipur जिले के मैनपुरी विकास खंड विकास खंड के अंतर्गत। तो मुझे ये लगता है दोस्तों, पहले जो थी वो क्या थी, वो रायपुर जिले के अंतर्गत आती थी, इस वजह से ऐसा लिखा हुआ है, ठीक। तो यहाँ हम देखेंगे कि ये गरियाबंद और धमतरी में ही इसका जो है वो संकेंद्रण मिलता है, इसका निवास स्थान मिलता है। पहला गरियाबंद, मुख्यतः तो गरियाबंद ही है, गरियाबंद भी लिखा गया है और गरियाबंद भी लिखते हैं, तो मैं फिलहाल इसको बंद कर देता हूँ ताकि गरियाबंद, गरियाबंद के मैनपुर और छुरा, और हम लोग बात करें धमतरी के नगरी, सिहावा नगरी वाला जो नगरी है वहाँ पे जो है इनका मुख्य रूप से संकेंद्रण मिलेगा। क्लियर। चलिए इसके बाद हम देखेंगे इसकी उत्पत्ति। तो उत्पत्ति के संबंध में मैंने बताया कई सारी जो किंवदंती होती है उसमें से कुछ कुछ चीज़ें आपको जाननी होती है, ठीक है। तो पहला हम बात करें तो पहला जो है दोस्तों वो ये कहा जाता है कि कमार जनजाति की जो उत्पत्ति हुई है वो गरियाबंद जिले के यही जो मैनपुरी विकास खंड में एक गांव है देवडोंगर, मैनपुरी विकास खंड के अंतर्गत एक गांव पड़ता है देवडोंगर, ठीक है। तो ये उस पुस्तक में आपका रायपुर जिला लिखा हुआ है, मैं यहाँ इसको गरियाबंद लिख दे रहा हूँ, ठीक है, गरियाबंद। तो गरियाबंद जिले के मैनपुरी विकास खंड के देवडोंगर, देवडोंगर एक गांव है, वहां से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। और वहां पर आज भी इनके जो प्रमुख देव हैं वामन देव का वास, वामन देव का वास है। कहाँ पर? देवडोंगर में। तो पहला आप याद रखेंगे कमार जनजाति अपनी जो उत्पत्ति है वो गरियाबंद जिले के मैनपुरी विकास खंड के देवडोंगर के देवडोंगर से मानती है, जहां पर आज भी इनके जो है वो प्रमुख देवता वामन देव निवास करते हैं, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक। इसके बाद सेकंड जो किंवदंती है, किंवदंती ये तो है ही, इसके अलावा इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको और समझने को मिलेगी। किंवदंती छः समझ लो कि एक बार जब पृथ्वी में प्रलय हुआ, ठीक है, पृथ्वी में जब प्रलय हुआ तो प्रलय के बाद इसकी उत्पत्ति हुई ऐसा कहा जाता है। तो पृथ्वी में जब प्रलय, प्रलय कैसे होता है मित्र? प्रलय आप जानते ही हैं, प्रलय जो है वो सत्यम शिवम सुंदरम में देखे हो प्रलय कैसे होते। पिक्चर है शशि कपूर के पुराना, है ना। नितनयम 2012 पिक्चर आए रही हॉलीवुड वाले, ते में देखे हो तो प्रलय कैसे होते, पूरा पृथ्वी का हो जाते जलमग्न, जल में समा जथे, डूब जथे, तो वही प्रलय होते। तो वही समय एक प्रलय हो रही से, है ना। और जब प्रलय हो रही से तब का हो से, तब होई से का कि पूरा संसार जल में डूब गए। और कमार जनजाति के मनहा पहाड़ के ऊपर में जाके अपन आप ला बचाए कोशिश करत रही से। घनघोर पानी गिरते हैं, पूरा जलमग्न हो गए हैं और वो मन चिल्लावत है बचाओ बचाओ बचाओ। तो बचाए बर उस समय कछुआ इसे, एक तो कछुआ इस बहुत बड़े कछुआ, वो कछुआ हा कई झन ला, कई जो कमार जनजाति के लई आदमी लइका मन रहीस ते मन ला धर धर के बचाइस, ठीक है। तो जेन कछुआ जेन बचाइस है दोस्तों, तो उस जनजाति में, इस जनजाति में, कमार जनजाति में जो, अ, उसके गोत्र और भी, अ, अ, जो उनके उपजाति होती है उसमें जो कछुआ को बचाए उनमें से जो जनजाति जाति जो है वो है नेताम। मतलब कहने का ये है कि यहाँ पर पहाड़ में फंसे थे, कछुआ ने इनको बचाया, ये कमार जनजाति से ही थे। कछुआ अपने पीठ पर इसको बैठाकर बचाया, ठीक है। और बचाने के बाद यही जो कमार जनजाति मुख्य है इसी की उपजाति कहलाई नेताम, ठीक है। तो नेताम में आप ज-, याद रखेंगे ये किसकी उपजाति है, कमार की उपजाति है। और यहाँ पर कछुआ, कछुए को मारना, कछुआ मारना, ठीक है, या उसको हानि पहुंचाना अपराध है, पाप समझा जाता है, ठीक है। और जो कछुआ से संबंधित जनजाति, अगर जनजाति में उपजाति पूछता है कमार की, तो वो है नेताम, ठीक है, क्योंकि कछुआ ने उसको बचाया था इसलिए वो उसके टोटम या गण चिन्ह के रूप में स्थापित हो, हो गया है, ठीक है। ये टोटम क्या होता है आगे हम चर्चा करेंगे। अब देखिए दूसरा फिर से चिल्ला है, एक कछुआ सभ्य झन लत नहीं बचा सके, है ना, सभ्य जन तो नहीं जोड़ा सके, ट्रेन थोड़ी है भैया सभ्य जन आ जाओ 2000 पैसेंजर भरा जाओ, ऐसे थोड़ी है, कछुआ लिमिट है, वही बुड़ जाही। तब फिर से चिल्लाई से कि बचाओ बचाओ बचाओ। तब अब आते मगरमच्छ, और मैं जब आपको कहता था मगरमच्छ को पुकारने से वो अपने पीठ पर बैठाकर बचाते हैं, तो बच्चे जो है ऑफलाइन में हंसते थे, और ये सही है भाई, इन लोग ने मगरमच्छ को पुकारा, मगरमच्छ आया और मगरमच्छ जो है वो क्या किया, वो इनको पीठ पर बिठाकर जो है वो इनकी जान बचाई, ठीक है। तो कमार जनजाति के वे लोग जिनको मगरमच्छ ने अपने पीठ कर जान, पीठ पर बैठाकर किनारे पर ले जाकर जान बचाई, उसको कहा जाता है सोढ़ी, या सोढ़ी भी लिख देते हैं, सोढ़ी। तो इस जनजाति में मगरमच्छ को हानि पहुंचाना, उसको मारना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा पाप समझा जाता है, ठीक है। तो इसी की ही उपजातियां हैं। आजकल उपजाति से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो आप मस्ट याद रखेंगे, ठीक है। और इसके अलावा है नेताम, कुंजाम, सोढ़ी, ये सब इसकी उपजातियां हैं। मेन तो इसको आप ध्यान रखेंगे ही, ठीक। मेरे ख्याल से ये क्लियर है। इसके अलावा और तीसरी चीज हमको ध्यान रखनी है, क्या क्या ध्यान रखनी है? देखिए, गरियाबंद जात हो, गरियाबंद कौन कौन गे हो ते मन कमेंट करके बताहू। और गरियाबंद जाहू तो गरियाबंद में पहुँचते जब राजिम ले हो के निकलहू तो कोपरा हुआ तो आगे जब बढ़ू गरियाबंद जब नज़दीक आ जाते तो राइट साइड में एक ठन मंदिर पड़ते कचना धुरवा के, ठीक है। तो कचना धुरवा को कौन कौन याद रखेंगे? गोंड़, गोंड़ और कमार जनजाति, गोंड़ और कमार जनजाति दोनों ही कचना धुरवा को अपना इष्ट मानते हैं, प्रमुख देव मानते हैं। कचना धुरवा को अपना इष्ट या प्रमुख देव मानते हैं गोंड़ और कमार, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि गोंड़ों के साथ ही कमार लोग जो है यहाँ पर आए थे और आकर जो है फिर यहाँ पर बस गए, ठीक है। और कचना धुरवा से ही ये अपनी उत्पत्ति हुई है, ऐसा भी माना जाता है। और विशेषकर हम लोग बात करें रसेल और हीरालाल, जो हमारे इतिहासकार हैं, दो इतिहासकार, एक रसेल और हीरालाल। रसेल और हीरालाल ने जो है कमार जनजाति को गोंड़ों की उपजाति माना है, ठीक है। इसने क्या माना है? कमार जनजाति को गोंड़ों की उपजाति, गोंड़ों की उपजाति। क्लियर है? तो यहाँ पर जो मुख्य बात याद क्या रखनी है आपको, गोंड़ और कमार दोनों एक साथ आए थे, दोनों कचना और धुरवा गरियाबंद में जिसका मंदिर है उसको अपना इष्ट मानते हैं। इसीलिए रसेल और हीरालाल ने जो है वो क्या कहा, कमार को गोंड़ों की उपजाति जो है वो बताया है, ठीक। और ये जो है वो कमार जनजाति कचना धुरवा से ही अपनी उत्पत्ति मानते हैं, कचना धुरवा से, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक। नेक्स्ट हम बात करें छठवीं चीज, उत्पत्ति के संबंध में जो आपको जानकारी याद रखनी है या नहीं रखनी है तो ये किंवदंती ही है। एक बार क्या हुआ, किंवदंती सिर्फ कहानी है, आप सुन लीजिए, बाकी आपकी इच्छा। एक बार क्या हुआ, पृथ्वी पर प्रलय आया, पृथ्वी पर प्रलय आया, वही प्रलय से ही जोड़ते हैं। आदिवासी मतलब आदि प्रारंभ से ही वास करने वाले वही आदिवासी हैं।
तो पृथ्वी पर जब प्रलय हुआ तो महादेव जी ने, ये महादेव जी ने किया था। महादेव जी है जो वो सृष्टि की रचना फिर से करना चाहते थे और फिर से करना चाहते थे, उनके मन में विचार आया और ये विचार आया तो उन्होंने प्रलय करने के लिए सोचा। तो ये बात जो है वो एक बूढ़ी औरत को पता चल गई और वो बूढ़ी औरत को पता चल गया कि इस दिन जो है वो प्रलय आने वाला है, महादेव महादेव जी जो है वो विध्वंसकारी प्रलय करेंगे। तो जब उनको पता चला तो वो अपने पति को जाकर बताए कि इस दिन प्रलय होने वाला है। अब प्रलय होने वाला है, अगर पता चल गया मित्रों कि आप इस दिन मरने वाले हैं, ठीक है, आप इस दिन आपका जो है वो अंतिम दिन है, ठीक, तो आप क्या करेंगे? आप अपने रिश्तेदारों को, अपने बच्चों को, अपने जो प्रिय हैं और अपने आप को बचाने का प्रयास करेंगे, है ना। हालांकि प्रलय तो ऐसा है कि कोई बचेगा नहीं, लेकिन फिर भी प्रयास तो करेंगे ही। मोह माया जो है वो हमें ये सब करवाती है। <clears throat> करेंगे, ठीक है। अब क्या किया तो उसने अपने बच्चे को बचाने के लिए, जानते थे कि प्रलय आएगा तो पूरी पृथ्वी जल में डूब जाएगी, तो ऐसा चीज बनाया जाए जो जल में ऊपर में तैरती रहे ताकि इन लोग बचे रहे। तो उसने दिमाग लगाया कि एक नाव बनाया जाए। वो जंगल में जाकर लकड़ी काट कर लाया और Bear Grylls man versus wild आप लोग देखते होंगे, तो उसके जैसे फिर उसने नाव बनाना स्टार्ट किया। लकड़ी से नाव बनाया और नाव में जो है उसके जीवन में जो उपयोग की जाने वाली वस्तुएं हैं उन वस्तुओं को उस नाव में रख दिया और उसको चारों तरफ से बंद कर दिया ताकि पानी अंदर ना घुसे। ऐसा बख्तर बंद नाव बनाया जो कितना भी पानी आए उन लोग सेफ रहेंगे, और अपने बच्चों को बिठाकर जो है वो उस नाव में छोड़ दिया। प्रलय आया, सब डूब गए, सब मर गए और वो दोनों क्या रहे, जिंदा रहे। अब भगवान श्री शंकर महादेव जी ने जब सृष्टि फिर से बनाई तो उसमें पहाड़, पर्वत, पेड़, वृक्ष, जीव जंतु सारी चीज़ें डाली, नदियाँ, नाले, झरना सब सब डाले। लेकिन अब इसको चलाने के लिए तो मानव की आवश्यकता है और मानव का बीज तो पूरा खत्म हो चुका है। महादेव ने विचार किया कि एक बार घूम के देखा जाए कि कोई बचे तो नहीं है, कोई बीज बचा होगा तो उससे मानव की उत्पत्ति करेंगे और नहीं होगा तो ऑप्शन बहुत सारे थे, भगवान जी हैं, है ना। तो उन्होंने घूम कर देखा तो देखा कि वो नाव अभी तक तैर रही है, उसमें बचे हुए हैं। तो उन दोनों से, दोनों तीनों जितने भी रहे होंगे उनसे जो है नई मानव की, मनुष्य की उत्पत्ति करवाई। और जो नौ नौ माह का गर्भ था वो नौ कदम चल के पूरा हुआ, ऐसा कहा जाता है। बहुत सारे जो मनुष्य फिर पैदा हुए और उसके बाद दो लोगों को, एक विशेष जाति को तीर धनुष और कुल्हाड़ी देकर भेजा और कहा कि यही जो है वो आपका क्या है, आप कमार जनजाति के नाम से जाने जाएंगे। तो इस प्रकार ये छठवां किंवदंती था, सिर्फ कहानी थी आपको याद रखने की, बाकी चीज़ें पॉइंट आउट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। तो चलिए उत्पत्ति के संबंध में हमने सारी चीज़ें कर ली है। आगे अब लोग देखेंगे अब इसका रहन सहन। रहन सहन, तो इनका रहन सहन कैसा है, ठीक है। तो रहन सहन इनका जो है दोस्तों, ये पारंपरिक हस्तशिल्पी जनजाति है, ठीक है, याद रखेंगे, पारंपरिक हस्तशिल्पी जनजाति। ये हस्तशिल्प का कार्य करती है, पारंपरिक हस्तशिल्पी जनजाति है। ये बांस से सूपा टुकना वगैरह जो बनाती है, वनों से कंदमूल फल जो है वो इकट्ठा करती है, इसके अलावा शिकार भी करती है, ठीक है। तो ये इनकी दैनिक दिनचर्या में जो है वो शामिल है। इसके अलावा ये कृषि भी करती है, ठीक है, कमार जनजाति कृषि भी करती है और कृषि, और इनकी कृषि को यहीं पर मैं लिख दे रहा हूँ, दहिया कृषि के नाम से जाना जाता है। हालांकि ये आर्थिक, हम लोग इसका जो जीवन देखेंगे उसमें भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पारंपरिक हस्तशिल्प जनजाति है, कृषि इनकी दहिया, कृषि भी करती है और कृषि इनकी दहिया कृषि कहलाती है। दहिया कृषि एक स्थानांतरित कृषि है, लेकिन अभी जो है वो ये स्थायी कृषि करने लगे हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब जो है वो क्या करने लगे हैं, ये स्थायी कृषि करने लगे हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करें तीसरा और जो महत्वपूर्ण बात है वो है क्या कि ये विश्व की सबसे अधिक गोदना गोदवाने वाली जनजाति है। विश्व की सबसे अधिक, सबसे अधिक गोदना गोदवाने वाली जनजाति, गोदना गोदवाने वाली जनजाति, ठीक है। तो ये विश्व की सबसे अधिक गोदना गोदनाने वाली जनजाति, विश्व की सबसे अधिक गोदना।
प्रिय जनजाति कौन सी है, अगर ये इस प्रकार का प्रश्न आएगा तो ये बैगा जनजाति है। और बैगा जनजाति में गोदना गोदने का कार्य कौन करती है, तो बादी जाति की महिलाएं करती है, ठीक है। और गोदना को स्थायी गहना कौन मानते हैं, तो ये अबूझ माड़िया जनजाति गोदना को अपना स्थायी गहना मानती है, ठीक है। लेकिन यदि बात करें कमार जनजाति में, कमार जनजाति में जो है वो गोदना गोदने का कार्य कौन करती है, तो आप याद रखेंगे देवार जाति की महिलाएं इनके गोदना गोदने का कार्य करती है। कौन सी? देवार जाति की महिलाएं, ठीक है। और ये विश्व की सबसे अधिक गोदना प्रिय, सॉरी गोदना गोदवाने वाली जनजाति है। जनजातियों में प्रचलन है मित्रों, जन गोदना क्या होता है आपको पता है, टैटू आप मैं कई बार बता चुका हूँ। पहले जो है सुई से हरे हरे कलर का दिखता था, गोदते थे, बहुत तकलीफ होता है, लेकिन वो लॉन्ग टाइम तक गोदना ऐसा रहता है कि फिर वो बहुत लंबे समय तक आपके साथ रहता है, ठीक है। और जनजातियों में ऐसा मानना है कि जब आदमी मर जाता है तो कुछ साथ जाए चाहे मत जाए, ये गोदना अवश्य उसके साथ जाता है और ये ऊपर उनकी रक्षा करता है। और यदि आपने गोदना नहीं गोदवाया है तो भगवान जी यमराज जी ऊपर में किससे, सब्बल से गोदना गोदेंगे, सब्बल से पूरा शरीर में गड़ा गड़ा कर गोदना गोदा जाता है। तो इस डर की वजह से इन लोग गोदना गोदवाते हैं। और गोदना जो है वो शरीर में, ठुड्डी में, नाक में, मतलब जितने भी दृश्य अंग हैं, कपड़ा पहनने के बाद जो भी शरीर में दिखता है उन अंगों पर ये गोदना गोदवाते हैं। नाक में भी, नाक में, ठुड्डी में, सिर में, माथे में, गाल में, सभी जगह आप देखे होंगे, ठीक है। तो इस बात को याद रखने है, विश्व की सबसे अधिक गोदना गोदवाने वाली जनजाति कमार है। गोदना प्रिय जनजाति बैगा है। बैगा में बादी, ब ब से याद रखेंगे, बादी जनजाति की महिलाएं बैगा का गोदना गोदती है, दीवार जनजाति की महिलाएं जो है वो कमार जनजाति में गोदना गोदने का कार्य करती है, ठीक है, याद रखिएगा। अब चौथा आपको इसमें से और इम्पोर्टेंट क्या याद रखना है रहन सहन में, ये जो है वो, ये जो है वो आ, तीर धनुष, तीर धनुष और, और कंधे पर कुल्हाड़ी धारण करते हैं, यही इनकी पहचान है। कंधे पर क्या धारण करते हैं? कुल्हाड़ी। तीर धनुष धारण करते हैं और कंधे पर कुल्हाड़ी धारण करते हैं, यही इनकी पहचान है मित्रों। ये तीर धनुष है तो निशाना लगाने में भी एक्सपर्ट होंगे, ठीक है। तो ये इसके रहन सहन से संबंधित चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। पारंपरिक हस्तशिल्प जनजाति है, कृषि करती है, इनके कृषि को दहिया कृषि कहा जाता है। विश्व की सबसे अधिक गोदना गोदवाने वाली जनजाति है। पोशाक में देखें तो विशेष में आप तीर धनुष और कंधे पर कुल्हाड़ी इनकी जो है वो विशेष पहचान है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं हम इसके आ, सामाजिक जीवन पर। ये हो गया इसका रहन सहन। अब हम लोग देखेंगे सामाजिक जीवन।
सामाजिक जीवन, ठीक है। तो सामाजिक जीवन, अब इसको थोड़ा सा आप लोग एक वृहद परिदृश्य में याद रखिएगा दोस्तों। कैसे, देखिए पहला इसमें पॉइंट आउट चीजें याद रखिएगा। अगर हम लोग देखते हैं तो रहवास के आधार पर, रहवास या प्रवास भी कह सकते हैं, प्रवास के आधार पर, के आधार पर इनको दो भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। एक जो है, एक आपका कहलाता है पहाड़ पतिया, पहाड़ पतिया, ठीक है। पहाड़ पतिया जो कमार जनजाति के लोग हैं, वो आप शब्द से ही स्पष्ट है, इसमें पहाड़ आया है तो ये पहाड़ों में रहने वाले हैं, पहाड़ों में रहने वाले कमार जनजाति को पहाड़ पटिया कहा जाता है, ठीक है। पहाड़ों में रहने वाले कमार जनजाति को पहाड़ पटिया। और दूसरा एक है, ये इसकी उपजातियां भी समझ सकते हैं आप लोग, पहाड़ पतिया और बुंदर जीवा, बुंदर जीवा। अब बुंदर जीवा मतलब देखिए, बुंदर में बंदर है, बंदर कहाँ रहता है, वन में, तो जंगल में रहने वाले। अब देखिए बंदर कहाँ रहता है जी, आपके साथ नहीं रहता ना भाई, बंदर वन में रहता है, ठीक, पाले हो तो अलग बात है। तो जंगल में बुंदर जीवा जंगल में, बंदर कहाँ, जंगल में, तो जंगल में रहने वाले कमार जनजाति के जो लोग हैं वो बुंदर जीवा कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये चीज़ तो आप याद रखेंगे ही, इसके अलावा इसके और उपजातियाँ जो हैं, जो मैंने बताया था, नेताम, कुंजाम, सोड़ी वगैरह हैं, उसको भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक। तो रहवास या प्रवास के आधार पर सामाजिक जीवन में हम लोग फर्स्ट पॉइंट देख रहे हैं, इसको दो भागों में हम पढ़ सकते हैं, एक पहाड़ पतिया, पहाड़ों में रहने वाले कमार जनजाति, और एक है बुंदर जीवा, जंगल में रहने वाली जनजाति, ठीक। चलिए दूसरा आप यहाँ पर देखेंगे, इस जनजाति में घोड़े को छूना पाप समझा जाता है, ठीक है। घोड़े को, घोड़े को छूना, घोड़े को छूना पाप समझते हैं, ठीक है। अब मैंने बताया है अभी इनके में जो है वो, इस जनजाति में जो है वो टोटम वगैरह का बहुत ज़्यादा महत्व है। कोई कछुआ है, मगरमच्छ है जो सोड़ी में था, वैसे ही इन लोग घोड़े को छूना पाप समझते हैं, इसीलिए ये कभी भी, ये कभी भी घुड़सवारी नहीं करते हैं मित्रों, ठीक है। ये कभी भी क्या नहीं करते हैं, घुड़सवारी नहीं करते हैं, आप ध्यान रखिएगा, ठीक। घोड़े को छूना पाप समझते हैं और घुड़सवारी नहीं करते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें तीसरा पॉइंट, तो ये अपने से निम्न जाति, छुआछूत में विश्वास रखते हैं, ठीक। अपने से निम्न जाति के व्यक्ति, अपने से निम्न जाति, निम्न जाति का स्पर्श, स्पर्श मतलब छूना, उसके यहाँ भोजन करना, भोजन करना, या, या तीसरी बात इसमें ध्यान रखेंगे, स्पर्श होना या उसके यहाँ भोजन करना या उससे पीट जाना। पीट जाना मतलब दोस्तों वही पीट ही जाना, लड़ाई झगड़ा हो गए, मार पीट हो गए तो खैर उससे पीट जाना अपराध समझा जाता है। क्या समझा जाता है? बहुत बड़ा अपराध समझा जाता है। ठीक है, तो अपने से निम्न जाति के यहाँ ये क्या हो गए, इनके, इनका छू लिया <clears throat> तो छुआछूत स्पर्श नहीं, बिल्कुल नहीं, भोजन तो कर ही नहीं सब, छुआछूत माना तो भोजन कहाँ करे जी। और गलती से लड़ाई झगड़ा हो गए, मेला लगे है और मेला में जाना था, तिहारे बार में ज़्यादा झगड़ा होते, दो मऊहा मारते तहन फिर सब चीज़ निकलते है ना। पेय पदार्थ जब ये पी लेते हैं, नशा हो जाता है तो झगड़े ज़्यादा होते हैं आजकल के त्योहारों में। पहले तो शांतिपूर्वक होते भी थे, अब तो जहाँ देख देवारी मतलब माते तिहार तिहार है, पाँच दिन की देवारी, सभी प्रकार के बीमारी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, अपने से निम्न जाति का स्पर्श होना, उसके यहाँ भोजन करना, उससे पिट जाना बहुत बड़ा अपराध समझते हैं। लेकिन यहीं पर एक चीज़ याद रखिएगा कि इनकी कमार जनजाति में यदि किसी की हत्या कर दे तो उसमें उतना बड़ा परेशानी नहीं है, केवल एक भोज का आयोजन करा देते हैं और भोज का आयोजन कराने के बाद जो है वो दोष मुक्त हो जाता है। कितना अच्छा सिस्टम है। हालांकि अब नहीं है, अभी कोर्ट जाओगे तो फिर वही सज़ा मिलेगी जो एक अपराधी को मिलती है। ठीक, तो इसमें ये, ये जो है वो मैं इसलिए बता रहा हूँ, इसमें ये अपराध है कि आप इससे करेंगे, हत्या कर दी वो इतना बड़ा नहीं है, भोजन करा दीजिए, लेकिन ये बहुत बड़ा अपराध हो जाता है। ठीक है, चलिए, तो आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट और चीज़ आप देखेंगे इसमें कि इसमें मृतक संस्कार, मृतक संस्कार, ठीक है, तो मृतक संस्कार में आप याद रखेंगे ये दफनाते हैं। क्या करते हैं? दफनाते हैं, दफनाते हैं, ठीक है, और उसके साथ दफनाते हैं और उसके साथ उसके उपयोग की वस्तुएं, उसके उपयोग, किसके उपयोग? मृतक के उपयोग की वस्तुएं भी रखते हैं, म-, उसके उपयोग की वस्तुएं, मृतक के उपयोग की वस्तुएं भी उसके साथ रखते हैं। ठीक है, पहले तो दफनाते हैं, दूसरा दफनाते हैं तो उसके साथ उसके दैनिक जीवन के उपयोग की चीज़ें भी उसके साथ रखते हैं ताकि वो जहाँ जा रहे हैं वहाँ पर उसको परेशानी ना हो। इतनी मान्यता अच्छी अच्छी आप देख रहे हैं। ठीक है, तो ये संभव है क्या? नहीं है, पर मानते हैं, है ना, इनकी आस्था बहुत दृढ़ होती है। तो पहला दफनाते हैं, उसके उपयोग की चीज़ें वहाँ रखते हैं, ये याद रखेंगे ताकि कमार जनजाति के जो लोग हैं वो कहीं भी और उत्पन्न हो तो वो जो है वो उस चीज़ों का उपयोग कर सके। दूसरा, <clears throat> इनका जो क्रियाकर्म होता है, क्रियाकर्म, ठीक है, तो इनका क्रियाकर्म में दोस्तों ये क्रियाकर्म कैसे करते हैं, तो ये मृतक की क्या करते हैं, इसको ढंग से ध्यान रखेंगे, मृतक के, मृतक की सारी <clears throat> सारी संपत्ति, संपत्ति को, सारी संपत्ति को बेचकर, ठीक है, तो ये इसका क्रियाकर्म। कमार जनजाति में क्रियाकर्म कैसे किया जाता है, उसकी सारी संपत्ति को बेच दिया जाता है और बेचकर उससे क्रियाकर्म किया जाता है। हालांकि ये यथार्थ में वर्तमान समय में ऐसा होता होगा ऐसा मुझे प्रतीत नहीं होता। ये पौराणिक समय में होता था, सॉरी पुराने समय में होता था, पौराणिक क्या, पुराने समय में ये होता रहा होगा। और संपत्ति, इनकी ये मान्यता थी कि संपत्ति सारा बेच दिए, इसीलिए संपत्ति स्थानांतरण का कोई कार्यक्रम ही नहीं होता था, उसके बेटों में या उसके बच्चों में कोई झगड़ा ही नहीं होता था। ये तो ये खेत तोरे, वो खेत मोरे, तो एला ते धर ले ओला में। आजकल झगड़ा कहाँ के, झगड़ा वही था है, संपत्ति के झगड़ा था। तो इन लोग जो है वो पूरा संपत्ति बेच दिए, क्रियाकर्म करा के खा पी के बराबर कर दिए, तो अब झगड़ा किस लिए होगा, है ना। तो इन इसमें कमार जनजाति में संपत्ति का जो है वो स्थानांतरण नहीं होता था, इस वजह से, क्योंकि ये क्रियाकर्म में उनकी सारी संपत्ति बेच देते थे। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट चलते हैं, तीसरी बात। तीसरी बात यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर जो, जो मृतक है, जिस कमरे में मृत्यु हुई है, ठीक है, जिस कमरे में मृत्यु हुई है, मृत्यु हुई है, उसे उसका त्याग कर देते हैं, ठीक है, उसका त्याग कर, त्याग कर देते हैं या नष्ट कर देते हैं, ठीक है। जिस कमरे में मृत्यु हुई है उसको त्याग देते हैं, उसका नष्ट करके दूसरा घर बनाते हैं, ठीक। अब देखिए आज, आज के समय में जो घर बन रहे हैं, चाहे वो आदिवासी के हों, चाहे वो अब पक्के मकान बनने लग गए हैं, तो ऐसा संभव नहीं है कि किसी की मृत्यु हो जाए और उसको <clears throat> उजाड़ कर दूसरा बनाया जाए। लेकिन फिर भी इनकी संस्कृति में ये चीज़ें हैं, कई जगह मान्यताएं आज भी प्रचलित है। ऐसा नहीं है ये मूलतः नष्ट हो गई हैं दोस्तों, लेकिन आप देखेंगे कई जो जनजातियां हैं वो विशेष रूप से आज भी अपने प्रथाओं को जिंदा रखे हुए हैं, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो मृतक संस्कार में पहले दफनाते हैं, उसके उपयोग की वस्तुएं रखते हैं। क्रियाकर्म की बात करें तो मृतक की सारी संपत्ति को बेच देते हैं। और तीसरा हम लोग देखें जिस कमरे में उसकी मृत्यु होती है उसको त्याग देते हैं और त्याग कर जो है वो दूसरा क्या बनाते हैं, दूसरा वहाँ पर घर बनाते हैं और वहाँ पर वो रहने लगते हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये रहा इनका मृतक संस्कार। अब बात करें हम इसके आर्थिक जीवन के संबंध में, ठीक है। तो आर्थिक जीवन में आप जानते ही हैं क्या होता है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट हेडिंग डाल लेंगे आप, आर्थिक जीवन। आर्थिक जीवन, <clears throat> आर्थिक जीवन में सब, आर्थिक जीवन में हम लोग इसमें जो है वो बात कर ही लिए थे। क्या बात कर लिए थे कि ये जो है वो पारंपरिक क्या है, हस्तशिल्प जनजाति, ठीक है, हस्तशिल्प का कार्य करती है। बांस से सूपा टुकनी वगैरह बनाना, ठीक है, शहद संग्रहण करना, वनोपज संग्रहण करना और उसको जो है वो मार्केट में बेचना इनकी आजीविका का जो है वो मुख्य रूप से साधन है, ठीक है। संग्रहण करना और बेचना इनकी आजीविका का साधन है, इसको ध्यान रखेंगे। ये एक हस्तशिल्प जनजाति है, बांस से सूपा टुकनी वगैरह बनाती है, लेकिन इसके अलावा ये वनोपज संग्रह करती है, शहद संग्रह करती है और संग्रहण करके वो उसको मार्केट में बेचकर अपनी आजीविका, अपना जो है वो रोजी चलाते हैं, ठीक। दूसरा इसमें मैंने बताया कृषि भी करते हैं, ठीक है, कृषि भी करते हैं। इनकी जो कृषि है स्थानांतरित कृषि, उसको दहिया कृषि कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? दहिया कृषि कहा जाता है, ठीक। अब दहिया कृषि के संबंध में मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, ये भी स्थानांतरित कृषि है। किसी एक जगह जो है सरफेस है ऐसा, इस सरफेस में एक जगह जो पेड़ वृक्ष वगैरह है इसको क्या कर दिए, काट दिए और काट कर जो है इसको आग लगा दिए। आग लगाकर यहाँ पर जो है वो कृषि योग्य बनाया जाता है भूमि को और उसके बाद वहाँ पर कृषि की जाती है। इसे ही हम क्या कहते हैं, दाहिया कृषि कहते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान रखेंगे। तो ये था इसका आर्थिक जीवन के संबंध में, ठीक। अब बात करें इनके विवाह को दोस्तों, ठीक, इनके विवाह के संबंध में देखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। आर्थिक जीवन के बाद विवाह पद्धति।
विवाह पद्धति। अब विवाह पद्धति में पहला देखिए, ये कमार जनजाति है, ठीक, कमार जनजाति है तो यहाँ पे ध्यान देंगे, कमार, कमार है ना, कमाना मतलब काम करना मित्रों, ठीक है, कमाना मतलब काम करना, यहीं से ही हमको सारी चीज को रिलेट करनी है विवाह से संबंधित जो है बातें, ठीक है। कमाना मतलब का, काम करना। अब जो काम कर रहा है तो वो कौन-कौन सी शादी कर सकता है, इस प्रकार से इसको ध्यान रखेंगे। जो काम कर रहा है वो लव मैरिज कर सकता है, अपनी, अपनी पसंद की लड़की से शादी कर सकता है, है ना। तो अपनी पसंद की लड़की से शादी करेगा तो घर वाले एग्री हुए तो हुए, नहीं तो हुए तो क्या करेगा, क्योंकि वो काम कर रहा है तो वो उड़हरिया विवाह कर सकता है। लेक उड़हरिया मतलब लेक भग जाना, सहपलायन विवाह। तो ये पहले तो क्या कर लेगा, उड़हरिया विवाह कर लेगा, ठीक है, यहां से समझिए आप लोग, ठीक। अब दूसरा देखिए, कमाना हर किसी के बस की बात नहीं है, ठीक है। कमाने का गुर आना चाहिए, गुर, छत्तीसगढ़ी में गुण को गुर बोलते हैं, तो कमाने का गुण है, ये कमाने का गुर आना चाहिए, ठीक है। अब कमाने का गुर आना चाहिए तो यहीं से आपको याद रखना पड़ेगा क्या, गुरावट, ये गुरावट विवाह भी करते हैं। कमाने का गुर गुरावट से रिलेट करेंगे, कमाने का गुर गुरावट, ठीक है। अब यहाँ पर गुरावट विवाह को ही विनिमय विवाह बोलते हैं, आप जानते हैं। और विनिमय विवाह क्या है ये भी जानते हैं। एक घर के मेल फीमेल का दूसरे घर के मेल फीमेल से शादी हो जाना, मेल का फीमेल से, मेल का मेल से नहीं, मेल का एक घर के मेल का दूसरे के घर के फीमेल से, और दूसरे के घर के मेल का इस घर के फीमेल से शादी होना क्या है, <clears throat> गुरावट विवाह। इसके अलावा जो लोग कमा रहे हैं उसको, उसको लड़की, लड़की जब ज़्यादा अमीर है तो लमसेना विवाह होता है, ठीक है। तो लमसेना में यही देखा जाता है ना, उसके पिताजी उसको क्यों बुलाते हैं कि लड़का कमाने लायक है कि नहीं, कि आलसी है, ठीक। तो लमसेना में भी उसका विवाह होता है, लमसेना, ठीक है। लमसेना चूंकि वो कमाता है और लड़की के पिताजी यही देखते हैं तो कमाने उसको आता है, इसलिए इसमें लमसेना विवाह भी होता है। रिलेट करके याद रखिएगा आप लोग, ठीक। और उड़हरिया विवाह के संबंध में बता रहा था मैं, अगर नहीं माने तब मान गए, ठीक है, लड़के वाले मान गए, लड़की वाले नहीं माने, तो ये उसके घर जाकर बैठ जाती है। और पैठू विवाह। अब क्यों बैठ जाती है, क्योंकि लड़की जानती है सब कमाने वाले घर जाना चाहते हैं। आजकल <clears throat> आजकल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का जो पैटर्न है, लड़कियां कमाने वाले के घर जाना चाहती, जाहिर सी बात है अच्छा लड़का हो, अच्छा कमाने वाला हो, तो उससे उसका जीवन जो है वो आसान हो जाएगा, उसका जो है वो आगे का जो फ्यूचर है वो बहुत ब्राइट होगा, इसलिए वो उसके घर जाना चाहती है, ठीक है। तो यहाँ पर पैठू विवाह, पैठू मतलब हठ विवाह, उसके घर जाकर एक संग शादी करूँ करके हठ करना पैठू विवाह कहलाता है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। लमसेना विवाह को सेवा विवाह भी बोलते हैं, सेवा विवाह, ठीक है। और इसी <clears throat> को चरघिया विवाह, घरजन विवाह, घरजिया विवाह, कई प्रकार के नाम से इसको हम जानते हैं। तो ये चार इनकी विवाह पद्धति, इसको बहुत ही विशेष रूप से आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। एक एक बिंदु जो है वो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक। अब मैंने बताया था कि जनजातियों में जो है वो लड़की वाले को दहेज दिया जाता है, जो कुछ है पैसा वैसा, चावल धान वगैरह जो भी दिया जाता है, हल्दी वगैरह। तो यहाँ पर उसको शूक भरना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शूक भरना बोलते हैं। इसके विवाह में आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> अब इसमें क्या होता है, इसमें एक और चीज़ होता है कि विवाह के बाद इनका कमरा जो है दोस्तों एक ही, जिस घर में रहते हैं वो एक, वहाँ एक ही कमरा होता है। तो जब शादी हो जाती है तो कुछ समय बाद लड़का जो है वो अलग से कमरा बनाकर अपने पिता के कमरे के आ, पास ही एक अलग से कमरा बनाकर रहने लग जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पूरी चीज़ों को एक विस्तृत कहानी के रूप में और डिटेल में समझेंगे तो आपको सभी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आएगी। अब हम बात करेंगे इसके अंतिम बिंदु, और वो बिंदु है इसके धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन पर। सांस्कृतिक जीवन। अच्छा, इसके सामाजिक जीवन में एक चीज और याद रख लीजिएगा आप लोग। सामाजिक जीवन में इनके जो, इनमें जो है वो जाति पंचायत पाई जाती है। इसमें क्या पाई जाती है? जाति पंचायत पाई जाती है, ठीक है। अब इस जाति पंचायत क्या कार्य करती है तो आप भली भांति जानते हैं। जाति पंचायत जो है वो विवाह से संबंधित कोई विवाद हो, जमीन जायदाद, लड़ाई झगड़ा हो समाज का कोई भी, तो वहां पर जो है उस विवाद को निपटाने का कार्य करती है जाति पंचायत। और इसमें जाति पंचायत का जो प्रधान होता है, जाति पंचायत का जो प्रधान होता है उसको कुरहा कहा जाता है, ठीक है।
कमार जनजाति में जाति पंचायत के प्रधान को कुरहा कहा जाता है, इसमें जाति पंचायत पाई जाती है। ठीक, चलिए धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन, तो सभी जनजातियों में लगभग हम लोगों ने देखा है कि इनका जो है वो अपने धार्मिक जादू टोना भूत प्रेत इन सब में जो है वो अटल विश्वास रहता है। ठीक है, जादू टोना भूत प्रेत में अटल विश्वास रहता है। ठीक, ये सभी जनजातियों में। यहाँ पे पहला पॉइंट ध्यान रखेगा, धार्मिक अनुष्ठान जो करता है, ठीक है, इसमें कमार जनजाति में धार्मिक अनुष्ठान करने वाले को बैगा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बैगा। ठीक है, धार्मिक अनुष्ठान करने वाले को कमार जनजाति में बैगा कहा जाता है। ठीक, इसके बाद दूसरा चीज याद रखना है आपको, कमार जनजाति जो है वो बोंगावाद, बोंगावाद क्या है अभी बताऊंगा, आप निश्चिंत रहिए। टोटम या गण चिन्ह कहते हैं इसको, टोटम या टैबू, टोटम या टैबू में बहुत अधिक विश्वास करते हैं। ठीक है, बहुत अधिक, अधिक विश्वास करते हैं, अधिक विश्वास करते हैं। तो खैर ये चीजें मैं बाद में हम लोग देखेंगे और, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बताते हुए चलता हूँ। बोंगावाद क्या होता है मित्रों? तो बोंगावाद जो है वो हमने देखा कि जनजातियां जो है वो अपने, अपने धर्म के प्रति, अपने जो है वो इष्ट के प्रति, अपने जो है वो आस्था जो जिसमें भी है पेड़ पौधे, उसमें जो है इनका बहुत अटल विश्वास रहता है। अंधविश्वास भी कह सकते हैं आप लोग जो पढ़े लिखे हैं। तो इनमें भूत प्रेत जादू टोना में बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, ये जनजातियों में हमने देखा है। तो यहाँ पर कमार जनजाति जो है वो एक, या कमार जनजाति के अलावा और भी जनजातियां हैं जो एक अदृश्य या काल्पनिक या पारलौकिक शक्ति में जो है वो विश्वास रखती है। ठीक है, कौन सा? अदृश्य, अदृश्य शक्ति, पारलौकिक या काल्पनिक। ठीक है, तो अदृश्य मतलब जो दृश्य ना हो, अदृश्य जो दिखाई नहीं देता, पारलौकिक लोक से परे जो लोक हैं, जो सामाजिक जीवन है उससे परे, काल्पनिक जो सिर्फ कल्पना में है, यथार्थ में नहीं है, एक ऐसी शक्ति जो दिखाई नहीं देती, जो लोगों से परे है, कल, काल्पनिक है, कल्पना में है, उस शक्ति पर इनका एक अटल विश्वास रहता है। इन लोग का ऐसा मानना है जनजाति में कि वो शक्तियां जो है वो इनकी रक्षा करती है, वर्षा कराने में सहायक होती है, अनिष्ट से बचाती है, इसके अलावा ये अच्छे कार्यों के लिए प्रेरित करती है। ठीक है, तो इन सभी बातों को ध्यान रखिएगा। हम लोग जब इसके स्पेशल चीज़ों को डिस्कस करेंगे तो वो सब मैं लिखाऊंगा, लेकिन अभी आप लोग समझ जाएंगे। ठीक, अदृश्य शक्ति है जो इनको अच्छे कार्य करने के लिए, इनका रक्षा करने के लिए इनको प्रेरित करती है, आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसका ना रूप होता है, ना रंग होता है, ना इसका कोई अस्तित्व होता है, बस ऐसी ही एक शक्ति मान लिए हैं जो इनको जो है वो अच्छे, अच्छा जीवन प्रदान करती है, इनके परिवार कुटुंब की रक्षा करती है। तो एक ऐसी अदृश्य शक्ति में विश्वास, एक अदृश्य शक्ति, काल्पनिक शक्ति में आस्था का नाम ही जो है वो क्या है, बोंगावाद है। ठीक है, अदृश्य काल्पनिक शक्ति में आस्था ही जो है वो क्या है, बोंगावाद है। ये सिर्फ समझने के लिए है दोस्तों, समझने के लिए जो दिया गया है। बाकी डिटेलिंग में अगर हम लोग लिखेंगे तो बाद में बहुत सारी चीज़ें मैं और इसमें से बताने वाला हूँ। ठीक है, तो अभी इसको याद रखिएगा। तो ये इसे क्या कहेंगे हम लोग, बोंगावाद कहते हैं। बोंगावाद, अदृश्य, अदृश्य शक्ति में विश्वास। ठीक है, ये कहलाएगा बोंगावाद। बात करें टोटम की, टोटम या इसी को कहा जाता है गण चिन्ह। टोटम को क्या कहते हैं हम लोग, गण चिन्ह। तो टोटम या गण चिन्ह क्या होता है, तो मैंने बताया इनकी आस्था, पूरी इनकी आस्था से ही जुड़ी हुई चीजें हैं। जनजाति क्या मानती है, जैसे कुछ, कुछ स्पेशल, अ, विशेष जो है वृक्ष हैं, विशेष जीव जंतु हैं, या कोई प्रतीकात्मक चिन्ह है, या कोई भगवान विशेष हैं, उनको ये अपना क्या मानते हैं, टोटम या गण चिन्ह मानते हैं। कैसे, देखिए ये टोटम या गण चिन्ह के रूप में प्रतीकात्मक रूप में मानते हैं कि ये जो है हमारे इष्ट हैं, और जिसको ये टोटम के रूप में स्वीकार कर लेती है जनजाति, उसको फिर हानि पहुंचाना, उसको मारना, उसको किसी भी प्रकार का क्षति पहुंचाना ये पूर्णतः निषेध रहता है, अपराध समझा जाता है। अभी हम लोगों ने कमार जनजाति में ही पिछली स्लाइड में बात की कि यहाँ पर कछुआ ने इसकी जान बचाई, इस और हम लोग देखिए मगरमच्छ ने इसकी जान बचाई, तो वहाँ पर उसको मारना पाप समझा जाता है। वैसे ही इन लोग जो टोटम मान लेते हैं उसी को गण चिन्ह के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। गण मतलब लोग, लोगों का ये जाति सूचक चिन्ह है। तो ये इनका जो है एक गोत्र भी इन, गोत्र भी इनका माना जाता है इसको, टोटम को। जिस टोटम को स्वीकार कर लेते हैं वो इनके गोत्र के रूप में स्वीकार किया जाता है। ठीक है, जैसे वृक्ष है, पशु पक्षी है, आदि आदि जो भी चीजें हैं। ठीक है, ऐसा मानता है कि, ऐसा मानना है कि ये जो है वो इनकी रक्षा करते हैं, स्वप्न में आते हैं, स्वप्न में फिर ये सारी चीज़ें बताते हैं, इनकी आस्था है मित्रों। तो ये कोई भी अनिष्ट कार्य होने से पहले ये इनको सूचित करते हैं, ऐसा इनका मानना है। और जिस, जिसको ये अपना गण चिन्ह मानते हैं, ठीक है, जैसे मैं एक बता दे रहा हूँ, जैसे एक हम लोग पशु ले लेते हैं, जैसे गाय माता, ठीक है, गाय माता को यदि यहाँ पर गण चिन्ह मान लिए हैं इसने, इस कबीले वाले ने, इस कबीले वाले ने और इस कबीले वाले ने, तीनों ने जो है वो गाय को अपना गण चिन्ह मान लिया है, तो ये सभी कबीले वाले एक दूसरे से, मतलब सभी का जो है वो गाय गण चिन्ह है, तो सभी एक ही जाति के समझे जाते हैं, एक ही गोत्र के समझे जाते हैं, ठीक है। अब एक ही गोत्र के समझे जाते हैं तो यहाँ पर विवाह संबंध नहीं बनाया जा सकता, शारीरिक संबंध नहीं बनाया जा सकता, इनकी बहुत स्पष्ट मान्यता है, ठीक है। ये जो एक ही गण चिन्ह वाले लोग जो है वो कभी भी वैवाहिक संबंध या शारीरिक संबंध नहीं बना सकते हैं, ऐसी इनकी मान्यता है। और ये एक ही गोत्र वाले माने जाते हैं, ठीक है, एक ही कबीले वाले, एक ही समाज वाले माने जाते हैं, तो उसको ये गण चिन्ह या टोटम कहते हैं। जैसे वृक्ष के संबंध में देखें या इसमें जो कछुआ के संबंध में हम लोगों ने देखा या किसी और जानवर को, तो ये प्रतीकात्मक रूप में इसको स्वीकार किया जाता है, ठीक। तो इन, इनको आप याद रखिएगा, मैं बाकी डिटेल में जब लिखवाना होगा तो आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें से ऐड करवा देंगे, मुख्य चीज़ जो है वो आपको बता दी गई है। क्लियर? तो दोनों मेरे ख्याल से क्लियर हो गया। बोंगावाद टोटम टैबू में अधिक विश्वास, अधिक विश्वास रखते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये तो हो गया धार्मिक और सांस्कृतिक में दूसरा पॉइंट बोंगावाद और टोटम से संबंधित। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में कि ये जो है वो इनकी मुख्य देवी, मुख्य देवी कौन है? तो मुख्य देवी है बड़ी माई, बड़ी माई, छोटी माई। मुख्य रूप से ये बड़ी माई, छोटी माई, मुख्य रूप से किसको बड़ी माई और छोटी माई के प्रति की पूजा करते हैं, मुख्य रूप से ये मुख्य देवी है, उनकी आराध्य देवी है। इसके अलावा ये किसको किसको मानते हैं, तो सबसे पहले वामन देव को मानेंगे। क्यों? क्योंकि वामन देव से ही ये अपनी उत्पत्ति मानते हैं। दूसरा कचना धुरवा को भी मानेंगे। क्यों? क्योंकि कुछ लोग जो है वो कचना धुरवा से अपनी उत्पत्ति मानते हैं, ठीक है, कचना धुरवा। इसके अलावा ठाकुर देव, ठाकुर देव, इसके अलावा दुल्हा देव, दुल्हा देव, दूल्हा देव कौन लगी थे जी? कमेंट करके बताओ तो दूल्हा देव कौन लगी थे? चलो आनंद तो लेवत हो, लेकिन कुछ कुछ सवाल के जवाब भी देवत रहो साथ ही साथ में, ठीक है। दूल्हा देव कौन लगी थे आप लोग बताएंगे। तो वामन देव के संबंध में देखा, इनकी उत्पत्ति मानते हैं, ठीक है। आपको इसको याद रखना है, रिलेट करना है, ठीक है, रिलेट करना है। बड़ी माई छोटी माई, वामन देव से इनकी उत्पत्ति हुई, कुछ कमार मानते हैं तो वामन देव की पूजा करते हैं। कचना धुरवा से उत्पत्ति मानते हैं, कचना धुरवा की पूजा करते हैं। इसके अलावा ठाकुर देव और दूल्हा देव जो है वो लगभग हर गांव और जनजातियों में देखने को मिल जाता है। आप बताएंगे दूल्हा देव के संबंध में। इसके अलावा धरती माता की भी पूजा करते हैं इन लोग, धरती माता की, ठीक है, धरती माता की भी पूजा इन लोग करते हैं, ठीक। चलिए ये याद रखिएगा। इसके बाद देखें, इसके बाद विशेष आपको याद रखना है, ये लोग पोगरी देवता की पूजा करते हैं। किसकी? पोगरी देवता। अब ये पोगरी देवता कौन है? तो ये पोगरी देवता जो है दोस्तों, इनके कुल देवता हैं। पोगरी देवता कौन है? इनके कुल देवता, ठीक है। तो पोगरी देव की पूजा करते हैं जो इनके कुल देवता हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। पहला। दूसरा ये पूछा जा सकता है, ये तो पहला है। दूसरा इसी में, इसी में है एक गाता डूमा। गाता डूमा, गाता डूमा में ये अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। किसकी? पूर्वजों की। गाता डूमा कहते हैं उनको, पूर्वजों की पूजा, ठीक है। इसके अलावा तीसरा आपको इसी में याद रखना है मांगर माटी। मांगर माटी। अब ये मांगर माटी में ये जो पूर्वज थे, जो पूर्वज, पूर्वज उनके पूर्वज के पूर्वजों के गांव घर की मिट्टी की पूजा करते हैं। पूर्वजों के गांव घर की मिट्टी, पूर्वजों के गांव घर की मिट्टी की पूजा करते हैं। किसमें? मांगर माटी में। तो तीन आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। पोगरी देवता कुल देवता है इनके, गाता डूमा पूर्वजों की पूजा करते हैं। कई सारे रूप में इसका प्रश्न बन सकता है। निम्नलिखित में से जो है वो पूर्वजों के गांव घर की मिट्टी के रूप में पूजा करने वाली जनजाति जो मांगर माटी के रूप में पूजा करती है, निम्न में से कौन सी जनजाति है? तो इस प्रकार से कई सारे रूपों में इसमें से प्रश्न बन सकता है। आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे जितनी पॉइंट बताई जा रही है। और मेंस वाले के लिए तो ये अगर लिख देंगे, अगर अच्छे से डिटेलिंग में आ गया तो बहुत अच्छा स्कोर किया जा सकता है, इस बात को आप याद रखेंगे। इन लोग जो पूजा करते हैं उस पूजा में बलि वलि देना बहुत ही कॉमन है, आप जानते ही हैं। इसके अलावा, इनके अलावा ये महादेव, बजरंग बली और महादेव, ठीक है, तो ये हनुमान जी हनुमान जी हिंदू देवी देवताओं में और महादेव की भी पूजा करते हैं, ठीक है, महादेव जी की भी पूजा करते हैं हिंदू देवी देवताओं में। तो इतनी सारी चीजें आपको इसमें से ध्यान रखनी है, ठीक। इसके अलावा भी और कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। क्या? तो आप देखिए इसमें और क्या ध्यान रखना है, तो इसमें ये लोहे की पूजा करते हैं दोस्तों। किसके? लोहे की पूजा, लोहे की पूजा करते हैं। अब लोहे की पूजा क्यों करते हैं? तो ऐसा मानते हैं कि लोहा में माँ दुर्गा, नवरात्रि आवा थे सबे जन माते रहू, भक्ति में भाई माते रहू मतलब माँ दुर्गा का वास मानते हैं लोहे में, ठीक है, माता दुर्गा का वास मानते हैं और जो है वो पूजा करते हैं लोहे की, विशेष रूप में दुर्गा का वास मानकर, दुर्गा का प्रतीक मानकर लोहे की पूजा किया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक। अब देखिए बहुत सारी चीज़ों पर हम लोगों ने इसमें चर्चा की है प्रमुख देवी देवता के संबंध में, ठीक। का मुख्य देवी तो बड़ी माई, छोटी माई, इसके अलावा वामन देव, कचना धुरवा, ठाकुर देव, दूल्हा देव, धरती माता, पोगरी देवता, कुल देवता के रूप में गाता डोमा, पूर्वजों की पूजा की जाती है। मांगर माटी में पूर्वजों के गांव घर की पूजा की जाती है, ठीक है। इसके अलावा हिंदू देवी देवताओं में हम लोग देखें कि हनुमान जी और महादेव जी की भी पूजा इन लोग करते हैं। इसके अलावा लोहे की पूजा करते हैं जिसमें इन लोग मानते हैं कि माँ दुर्गा का वास होता है। तो इस प्रकार से इनकी जो पूजा पाठ जो प्रणाली है वो बहुत ही जो है वो क्या है, विस्तृत है, ठीक है। अब इनके पूजा पाठ तो हो गया, अब इनके संबंध में हम लोग देखेंगे क्या, इसी में ही एक नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। त्योहार, त्योहार तो त्योहार क्या मनाते हैं, पर्व या त्योहार कर लीजिए। त्योहार मनाते हैं इन लोग हरेली, पोला, नवाखाई, दशहरा, दशहरा भी आवत है, होली आदि, ठीक है। तो अभी तिहार के मौसम है, है ना। अभी पितर पाख आज खत्म हुए हैं, अब कल से अपन नवरात्रि शुरू है। माता जी का उपासना आप कीजिए और बिल्कुल इस नौ दिन में आप अपने आप को माता की भक्ति में ऐसा लीन कर दीजिए कि आपकी आने वाली जितने भी परीक्षा है उसमें माता का आशीर्वाद आपके साथ बने रहे और आप हर परीक्षा में सफल हों। इस प्रकार से कामना के अनुसार आप भक्ति में लीन रहें, साथ में अपनी पढ़ाई भी करते रहें। ठीक, तो त्यौहार में याद रखेंगे हरेली, पोला, नवाखाई, दशहरा, होली वगैरह मनाते हैं, कोई विशेष इसमें नहीं है। हाँ, बस त्यौहार में ये जो है वो अपने पेय पदार्थ महुआ जो है वो पीकर नाचते गाते हैं। ठीक है, इनमें नृत्य गीत वगैरह भी कोई ज़्यादा नहीं है मित्रों। ठीक है, नृत्य गीत भी ज़्यादा नहीं है। नृत्य गीत में सिर्फ एक ही याद रखेंगे आप लोग, ये जो है वो दिवाली में कमार जनजाति जो है वो दीपावली में, दीपावली में सुआ नाचती हैं। ठीक है, सुआ नाचती हैं, विशेष रूप से सिर्फ इसी को ही याद रखेंगे। कमार जनजाति दीपावली में सुआ नाचती हैं। ठीक है, तो त्योहार में ज़्यादा फोकस नहीं है, आप दिवाली में याद रखेंगे सुआ नाचती हैं, इतना भी याद रखेंगे तो पर्याप्त है। ठीक है, और इनके ऊपर एक बुक भी लिखी गई है। एक बुक के संबंध में मैंने चर्चा की थी क्या? नहीं की थी। द कमार बुक लिखा गया है, द कमार। ठीक है, कमार जनजाति के ऊपर किसने लिखा है? तो ये लिखा है ए सी दुबे जी ने, ए सी दुबे जी ने। ठीक है, कौन सा लिखा है? द कमार, ए सी दुबे, कमार जनजाति के ऊपर लिखी गई बुक। ठीक, चलिए, तो आज हम लोगों ने शायद जितने इसके पॉइंट्स थे, जितनी कमार जनजाति से प्रश्न बन सकते थे, उन सभी पर जो है बहुत विस्तृत रूप से चर्चा कर ली है। ठीक है, और भी इसमें पॉइंट बिल्कुल भी नहीं बचा है, तो एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं हम लोगों ने आज क्या-क्या पढ़ा, और उसके बाद जो है आगे की चर्चा कल करेंगे जो एक जनजाति के संबंध में बची हुई है। ठीक है, तो चलिए आज देखते हैं कमार जनजाति। आज हमने बात की कमार जनजाति। ठीक है, कमार जनजाति में हम लोगों ने देखा इसका निवास या संकेंद्रण गरियाबंद के मैनपुर छुरा और धमतरी के नगरी में। गरियाबंद में ही कमार विकास प्राधिकरण है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। गरियाबंद में क्या है? कमार विकास प्राधिकरण है। ठीक है, कमार जनजाति के विकास के लिए एक अभिकरण गठित किया गया है, उसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? गरियाबंद में है, ध्यान रखेंगे। उत्पत्ति गरियाबंद, मैनपुरी, देवडोंगर के वामन देव से ये अपनी उत्पत्ति मानते हैं। इसके जो नेताम है, जो कछुआ बचाई थी, कछुए को मारना पाप समझते हैं, सोढ़ी में मगरमच्छ को मारना पाप समझते हैं। इसके अलावा कुंजाम को भी याद रखेंगे। ठीक है, गोड़ और कमार जो है दोनों कचना धुरवा को अपना इष्ट मानते हैं और ऐसा माना जाता है कमार जो है वो कचना धुरवा से उत्पन्न जनजाति है। रसेल हीलालाल कमार को गोड़ों की उपजाति के रूप में स्वीकार करते हैं। तो उत्पत्ति के संबंध में ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट देखें रहन सहन, तो ये पारंपरिक हस्तशिल्पी जनजाति है, हस्तशिल्प का व्यवसाय करती है, बांस से सूपा टुकना वगैरह बनाकर बेचती है। कृषि की बात करें तो इनकी कृषि जो है वो दाहिया कृषि है, ठीक है, कृषि इनकी क्या है, दाहिया कृषि है। ये विश्व की सबसे अधिक गोदना गोदवाने वाली जनजाति है, ठीक। इसके अलावा हम देखें ये तीर धनुष और कंधे पर क्या है, कुल्हाड़ी भी धारण करती है। तीर धनुष और कंधे पर कुल्हाड़ी इनका विशेष पोशाक है। आप याद रखेंगे ये नृत्य के समय, नृत्य के समय आभूषण पहनकर डांस नहीं करते हैं, पूछा गया था, ये नृत्य के समय आभूषण पहनकर डांस नहीं करते हैं, बल्कि तीर धनुष धारण करके और कुल्हाड़ी धारण करके ध्यान डांस करते हैं। सामाजिक जीवन देखें, रहवास या प्रवास के आधार पर दो भागों में हम इसको विभाजित कर सकते हैं। कौन कौन सा, तो आप देख ही रहे हैं, एक है पहाड़ पतिया, पहाड़ों में रहने वाले, और एक है बुंदर जीवा, जंगल में रहने वाले। और कमार जाति के लोग जो है दोस्तों घोड़े को छूना पाप समझते हैं। क्या? घोड़े को छूना पाप समझते हैं। ये अपने से निम्न जाति को छू जाना, वहां भोजन करना या उससे पिट जाना जो है वो अपराध मानते हैं। इसके उल्टा हम लोग देखें तो ये हत्या वगैरह में जो है वो भोजन कराकर ही इनका दोष मुक्त हो जाता है। मृतक संस्कार देखें तो दो तीन चीज, एक मृतक को दफनाते हैं और उसके उपयोग की वस्तुएं रखते हैं। दो, क्रियाकर्म के समय मृतक की सारी संपत्ति को बेच दिया जाता है और उसी से क्रियाकर्म निपटाया जाता है। तीसरा, जिस कमरे में मृत्यु हो गई है उसका त्याग कर देते हैं और दूसरा जो है वो कमरा बनाते हैं। इस, इसमें जो है वो जाति पंचायत पाई जाती है कमार जनजाति में, और जन जाति पंचायत के प्रमुख को क्या कहा जाता है, कुरहा कहा जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात करें आर्थिक जीवन, तो ये हस्तशिल्प और कृषि से ही अपना कार्य चलाते हैं। इसके अलावा ये वनोपज संग्रहण, शहद वगैरह इकट्ठा करके अपनी आजीविका का जो है पालन करते हैं। विवाह पद्धति में बात करें, कमार जनजाति उड़हरिया विवाह, गुरावट विवाह, लमसेना विवाह, पैठू विवाह तो करती है। इसके अलावा यहाँ पर विधवा विवाह को भी मान्यता है, विधवा विवाह, ठीक है, तो विधवा विधवा लिख दिया, विधवा विधवा विवाह है ना, और परित्यक्ता विवाह, पुनर्विवाह को मान्यताएं हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखें, धार्मिक और सांस्कृतिक जीवन। धार्मिक अनुष्ठान करने वाले को बैगा कहा जाता है। ये बोंगावाद टोटम टैबू में बहुत अधिक विश्वास करते हैं। तो बोंगावाद मैंने बता दिया, टोटम भी बता दिया है। आगे देखें, इनकी मुख्य देवी है बड़ी माई, छोटी माई। इसके अलावा वामन देव, कचना धुरवा, ठाकुर देव, दूल्हा देव और धरती माता की भी पूजा करते हैं।
पोगरी देवता इनके कुल देवता है। गाता डूमा पूर्वजों की पूजा की जाती है। मांगर माटी में पूर्वजों के गांव घर की मिट्टी की पूजा की जाती है। अगर हिंदू देवी देवताओं में देखें तो ये हनुमान जी और महादेव जी की पूजा करते हैं। और इसके अलावा लोहे में जो है वो विशेष रूप से लोहे की पूजा की जाती है माँ दुर्गा का वास मानकर। ठीक, बात करें त्योहार तो हरेली, पोला, नवाखाई, दशहरा सभी मनाते हैं। दीपावली में सुआ नाचते हैं और इनके ऊपर एक बुक लिखी गई है जिसका नाम है द कमार। ठीक है, तो ये कमार जनजाति से संबंधित जितनी बातें थी वो पूरी की पूरी कंप्लीट हो चुकी है। आशा करता हूँ आपको इससे बहुत लाभ होगा, समझ में बिल्कुल आया होगा। अगर आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर देंगे, अपने दोस्तों यारों जो पढ़ने लिखने वाले हैं उन तक शेयर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, एक पैसा नहीं लगना है। और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपका सुझाव हो तो आप कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़, जय भारत।